हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। 28 जनवरी को है रविवार, माघ मास का पहला रविवार है। गुरु जी के द्वारा रविवार के कुछ अच्छे नए उपाय बताए गए हैं, जिन्हें करके आप अपने जीवन से दुख और समस्याओं को दूर करें और अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। चलिए बात करते हैं पहले उपाय की। पहला उपाय उन लोगों के लिए है जिनकी नौकरी नहीं लग पा रही या जिनकी शादी नहीं हो पा रही, वे दोनों ही इस उपाय को कर सकते हैं। इसके लिए करना क्या है, इसके लिए आपको लेने हैं मात्र दो बेलपत्र। बेलपत्र कटे फटे नहीं होने चाहिए और साथ में एक लोटा जल लेना है। अब आप लोग महादेव के मंदिर में पहुंच जाएं। जब आप लोग महादेव के मंदिर में पहुंच जाएंगे उसके बाद आपको जो जल का लोटा लेकर गए हैं, इसी श्री शिवाय नमस्ते मंत्र का जाप करते हुए माता अशोक सुंदरी के ऊपर से चढ़ाते हुए शिव जी के ऊपर तक लाना है। शिवलिंग के ऊपर तक आपको इस जल को समर्पित करना है। उसके बाद जो दो बेलपत्र आप लेकर गए हैं उसे आप अपना नाम गोत्र लेकर एक बेलपत्री आपको माता अशोक सुंदरी के स्थान पर चढ़ाना है। उसकी डंडी का मुख जो है वो जलाधारी की तरफ होना चाहिए और पत्ती का मुख शिव जी की तरफ होना चाहिए। और दूसरी बेलपत्र आपको शिव जी के ऊपर चढ़ानी है, जिसकी डंडी का मुख जलाधारी की तरफ होना चाहिए। और इस प्रकार आपको इस उपाय करके आपकी जो भी मनोकामना हो, चाहे वो विवाह की हो चाहे वो नौकरी की हो, अपनी कामना को बोल कर आ जाइए। गुरु जी कहते हैं कि इस उपाय को करने से आपके जो भी मनोकामना होंगी वो ज़रूर पूर्ण हो जाएंगी। चलिए बात करते हैं दूसरे उपाय की। दूसरा उपाय यह है कि यदि आपके घर में रुपया पैसा आता नहीं, धन की बहुत ज़्यादा समस्या है, तो आपको रविवार के दिन एक उपाय ज़रूर करना चाहिए। आप लोग एक लोटा जल लें, उसमें थोड़ा सा लाल चंदन का पाउडर डालें। अब आप लोग महादेव के मंदिर में पहुंच जाएं। जब आप लोग महादेव के मंदिर में पहुंच जाएंगे तब आपको शिव जी के ऊपर इस जल को श्री शिवाय नमस्ते मंत्र का जाप करते हुए चढ़ा देना है। गुरु जी कहते हैं कि इस उपाय को करने से आपके घर में जो धन की समस्या है वो दूर हो जाएगी, आपका व्यापार व्यवसाय भी अच्छा चलने लग जाएगा। चलिए बात करते हैं तीसरे उपाय की। यदि आपका रुपया पैसा कहीं अटक गया है, आपके घर में धन आता ही नहीं है, आता भी है तो बहुत कम आता है, आपके ऊपर कर्जा बढ़ गया है, तो इन सब चीज़ों के लिए आप लोगों को रविवार के दिन एक अचूक उपाय जरूर करना है। इसके लिए आपको एक लोटा जल लेना है। इसमें आपको लाल कुमकुम जो आता है वो जिसे रोली कहते हैं वो थोड़ा सा डालने, एक लाल रंग का फूल डालने, चावल के दाने डालने और मिर्ची के ग्यारह दाने, जो सूखी लाल मिर्ची रहती है उसके ग्यारह दाने निकालने, उसे डालने और एक टुकड़ा गुड़ डालने। अब आप लोग इस जल को लेकर अपने घर से बाहर अपने आंगन में या अपनी छत में कहीं भी खुले स्थान पर चले जाएं जहां पर आपको सूर्यदेव दिखाई दें।
और आप लोग अपने दोनों हाथों को अपने सर से ऊपर उठाकर इस जल को सूर्य देव को समर्पित कर दें और जिससे भी आपको रुपया पैसा लेना है, जहाँ पे आपका धन अटका हुआ है, उसका नाम ले दें। इस उपाय को करने से गुरुजी कहते हैं कि जो भी आपका रुपया पैसा लग रहा होगा वो आपको देकर ही जाएगा। तो धन प्राप्ति के लिए भी इस उपाय को कर सकते हैं और यदि किसी का कहीं रुपया पैसा अटक रहा हो तो वे लोग भी इस उपाय को कर सकते हैं और ज़रूर करना ही चाहिए। तो देखिए, रविवार के दिन किए जाने वाले ये अचूक उपाय हैं। माघ का पवित्र महीना चल रहा है और उसमें रविवार का दिन है, तृतीया तिथि है। इस दिन के उपाय गुरुजी के द्वारा बताए गए हैं। इन उपायों को करके आप अपने जीवन से दुख और समस्याएं खत्म करें और अपने जीवन को खुशहाल बनाएं। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।